हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Upchar Nuskhe में। हम Upchar Nuskhe में डेली लेटेस्ट वीडियो अपडेट करते हैं। अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल Upchar Nuskhe को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को भी जरूर क्लिक करें, जिससे आपको हमारे द्वारा अपलोड की हुई सारी वीडियो सबसे पहले देखने को मिलेंगी। बाथरूम से जुड़ी ये खास बातें कभी नहीं घुसने देंगी आपके घर में गरीबी। दोस्तों, शायद आप ये बात नहीं जानते होंगे, पर ये सच है कि बाथरूम को वास्तुशास्त्र में बहुत ही खास माना जाता है। जी हाँ, अगर बाथरूम से जुड़ी वास्तु की कुछ खास बातों को ध्यान में न रखा जाए तो कई तरह की नेगेटिव एनर्जी या परेशानियां भी आपके घर में प्रवेश कर जाती हैं। पर शायद ही कोई लोग ऐसे होंगे जिन्हें बाथरूम से जुड़े ये वास्तु टिप्स पता होंगे। इसलिए आज हम आपको बताएंगे वास्तु की बाथरूम से जुड़ी कुछ खास टिप्स, जिनका अगर आप ध्यान रखते हैं तो आपके घर में कभी भी नकारात्मक ऊर्जा अर्थात नेगेटिव एनर्जी प्रवेश नहीं करेगी और ना ही आपके घर में कभी भी किसी भी प्रकार की कोई परेशानी होगी। तो जानें बाथरूम से जुड़े ये खास वास्तु टिप्स। नीले रंग की बाल्टी जरूर रखें। जी हाँ दोस्तों, वास्तु के अनुसार बाथरूम में नीले रंग की बाल्टी रखना बहुत ही शुभ माना जाता है। इससे आपके घर की आर्थिक स्थिति बहुत अच्छी बनी रहती है और आपको कभी भी धन संबंधी हानि नहीं होती है। पर इस बात का भी खास ध्यान रखें कि बाल्टी कभी भी खाली नहीं होनी चाहिए, उसमें हमेशा पानी भरकर ही रखें और बाल्टी हमेशा साफ होनी चाहिए। खाली या गंदी बाल्टी रखना बिल्कुल भी अच्छा नहीं माना जाता है। यहाँ पर न लगाएं शीशा। जी हाँ, अगर आपने अपने बाथरूम में आईना लगा रखा है तो इस बात का जरूर ध्यान रखें कि बाथरूम में आईना कभी भी दरवाजे के ठीक सामने लगा हुआ नहीं होना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, ऐसा कहा जाता है कि अगर दरवाजे के ठीक सामने कांच होगा तो उससे टकराकर नकारात्मक ऊर्जा अर्थात नेगेटिव एनर्जी सीधे घर में आती है, जिससे आपके घर में परेशानी हो सकती है और घर में शांति का माहौल भी नहीं रहेगा। इसलिए इस बात का खास ध्यान रखें, बाथरूम में कभी भी शीशा दरवाजे के ठीक सामने ना लगाएं। नल से पानी नहीं टपकना चाहिए। जी हाँ, वास्तु अनुसार ऐसा माना जाता है कि जिन भी घरों के नल टपकते हैं उन लोगों के घर में धन बिल्कुल भी नहीं टिकता है और उन्हें धन संबंधी परेशानियां आए दिन लगी रहती हैं। आर्थिक समस्याओं से बचने के लिए इस बात का खास ध्यान रखें कि कभी भी घर में नल टपकना नहीं चाहिए। अगर ऐसा होता है तो उसे तुरंत बंद करें और अगर खराब है तो तुरंत सही करवाएं। दरवाजा खुला कभी न रखें। बाथरूम का दरवाजा कभी भी खुला नहीं छोड़ना चाहिए। जी हाँ, ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं माना जाता है। बाथरूम और बेडरूम में अलग-अलग प्रकार की ऊर्जाएं होती हैं, जिनके संपर्क में आने से घर में रहने वाले सदस्यों के स्वास्थ्य पर बुरा असर पड़ सकता है। इसलिए बाथरूम का दरवाजा हमेशा बंद ही रखना चाहिए।
पानी का ज़्यादा दुरुपयोग ना करें। जी हाँ दोस्तों, घर पर फालतू में पानी का बर्बाद करना भी वास्तु दोष का कारण हो सकता है, जो कि कई तरीके से आपके घर पर धन संबंधी तथा स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां लाता है। इसलिए कभी भी पानी का दुरुपयोग नहीं करना चाहिए। पानी जितना यूज हो उतना ही करें, फालतू पानी का बर्बाद ना करें। बाथरूम हमेशा साफ रखें। किचन और बाथरूम हमेशा साफ होने चाहिए और साथ ही वहां रखा हुआ हर सामान भी साफ सुथरा होना चाहिए। वास्तु अनुसार ऐसा माना जाता है कि इन्हीं दो जगहों से पूरे घर में नेगेटिव तथा पॉजिटिव एनर्जी फैलती है। इसलिए किचन और बाथरूम को हमेशा व्यवस्थित रखना चाहिए, जिससे कि आपके घर में कभी भी किसी प्रकार की परेशानी ना हो और आपके घर में सुख शांति हमेशा बनी रहे। दोस्तों, अगर आपको हमारे द्वारा दी गई ये सभी जानकारियाँ पसंद आई हो तो हमारे चैनल Upchar Nuskhe को आज ही सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट जरूर करें।